दोस्तों आप लोगों में से ज़्यादातर लोग यहाँ पे कंफ्यूजन में हैं SLP coin को लेके, क्या इसका फ्यूचर यहाँ पे रह सकता है, क्या ये रिकवरी कभी कर सकता है, बेसिकली है क्या ये कॉइन, क्या यहाँ से ये जीरो भी हो सकता है। इन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगा। अंत तक देखिएगा वीडियो को और लाइक और सब्सक्राइब अभी से कर दिएगा अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो। बिना टाइम वेस्ट करें यहाँ पे सीधे चलते हैं SLP coin के ऊपर और चार्ट अगर आप इसका देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि ये कितना ज़्यादा यहाँ पे डाउन हो चुका है। तो मैं आपको ये समझाता हूँ पहले रीज़न डाउन होने का। होता क्या है दोस्तों, कभी भी आप देखोगे जब मार्केट बहुत ज़्यादा पंप करती है, बिटकॉइन अपना ऑल टाइम हाई लगाता है, तो कुछ कॉइन्स होते हैं जो हाइप बना के एक्स्ट्रा पंप कर जाते हैं। फॉर एग्जांपल हम शिबा इनु की अगर बात करें तो वहाँ पे पाँच गुना दस गुना तक हो गया था लगभग, अगर हम बात करें जब बिटकॉइन ने ऑल टाइम हाई वहाँ पे अपना बनाया था। वैसे ही कुछ कॉइन्स ने और हाइप ली थी, एवोलॉन जैसे कॉइन्स ने, और यहाँ पे हम सोलाना की बात करें उसने, तो कुछ कॉइन्स ओवर हाइप यहाँ पे ले लेते हैं, कुछ ओवर पंप हो जाते हैं। कार्डेनो बीच में अभी पंप हुआ था, तीन डॉलर तक चला गया था, जिसकी वजह से कुछ लोग जो नए होते हैं मार्केट के अंदर वो इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं कि ये ओवर पम्प्ड है और यहाँ पे हम इसको लेंगे तो यहाँ पे हमारा लॉस हो सकता है। सेम वैसे यहाँ पे SLP coin के साथ हुआ, कुछ लोगों ने इसको काफ़ी हाई पे बाय करा है। हालांकि इसका अगर आप बाइंग प्राइस देखें उससे भी काफ़ी ज़्यादा ये नीचे आ चुका है, जीरो पॉइंट फाइव नाइन के आसपास बाइंग बनती थी इसकी जब ये हाई पे था, लेकिन उससे भी आप कंपेयर करो तो काफ़ी ज़्यादा नीचे आ चुका है, जो कि डंप ही एक माना जाएगा। जिसका सिंपल सा रीज़न है यहाँ पे कि इसका यूज़ केस कोई ऐसा बड़ा खास यूज़ केस नहीं है, खुद का कोई ऐसा प्लेटफॉर्म वगैरह कुछ नहीं है, खुद की कोई यहाँ पे ब्लॉकचेन वगैरह नहीं है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि हाँ इतना ज़्यादा एक बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, इतना ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है। क्या है SLP coin, थोड़ा समझते हैं हम यहाँ पे। SLP coin basically क्या है, एक्सी इन्फिनिटी आपने नाम सुना होगा, एक्सी इन्फिनिटी जो गेम है बेसिकली एक्सी इन्फिनिटी का कॉइन भी, जिसका प्राइस लगभग अराउंड हंड्रेड डॉलर के आसपास चलता रहता है। उसके अंदर उस इस गेम के अंदर basically SLP coin as a reward दिया जाता है, या फिर आपका इस गेम के अंदर एक करेंसी की तरह यूज़ करा जाता है SLP coin को। अगर आपको गेम के अंदर कोई चीज़ बाय करना है या जैसे कोई कपड़े वगैरह बाय करना है, कोई यहाँ पे अवेटर वगैरह को खरीदना है, तो उसके लिए SLP coin का वहाँ पे यूज़ होता है। और जो भी यहाँ पे गेम वगैरह प्ले करता है, जानता होगा एक्सी इन्फिनिटी जो भी प्ले करता है यहाँ पे, उसको पता होगा कि कैसे एज अ रिवॉर्ड यहाँ पे SLP coin distribute करे जाते हैं आपको। तो यही सिंपल सा SLP coin का फंडामेंटल हम कह सकते हैं कि यहाँ पे इन गेम यूज़ करा जाता है, इन गेम करेंसी है एक, जिसके वजह से आप देखोगे इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा डंप कर रहा है, उसका इसका कुछ कोई और ख़ास यूज़ केस है नहीं, सिंपल सा एक यूज़ केस है। तो एज अ शिट कॉइन आप इसको यहाँ पे ले सकते हो। लेकिन अब बात आती है कि करें क्या यहाँ पे जिन्होंने हाई पे बाय रखा है। देखो सिंपल सा इसका स्ट्रेटजी है कि यहाँ पे जिन लोगों ने भी बाय कर रखा है, चाहे आपने यहाँ पे बाय करा हो, यहाँ पे बाय करा हो, जीरो पॉइंट नाइन में बाय करा हो, जीरो पॉइंट जीरो नाइन में बाय करा हो, कितने भी प्राइस में आपने बाय करा हो, यहाँ पे होल्ड के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। देखो अभी आप सेल कर दोगे कोई फायदा नहीं है। अभी आपने यहाँ पे सेल करा, बिटकॉइन ने रिकवरी करी, बिटकॉइन सिक्सटी के सेवेंटी के गया आने वाले दो तीन महीने चार महीने में, तो ये भी यहाँ पे रिकवरी करेगा और आपको जीरो पॉइंट एट तक देखने को मिलेगा। हालांकि लेट रिकवरी आएगी, लेट रिकवरी क्यों आएगी, जब लोग देखेंगे एक्सी इन्फिनिटी पंप कर चुका है, सोलाना पंप कर चुका है, सब पंप कर चुके हैं, तो भैया ये SLP coin अभी भी डंप पे चल रहा है तो उसको हम क्यों ना लें, तो इसके अंदर भी बाइंग प्रेशर आएगा, जिसकी वजह से इसका प्राइस भी वहाँ पे ऊपर जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि कोई कॉइन जीरो हो जाएगा। अगर आप सोच रहे हो कि SLP zero हो गया तो जीरो तो नहीं होते हैं ऐसे आसानी से, आप खुद सोचो।
मान लो कि आपने बाय नहीं करा SLP को, अगर इसका प्राइस जीरो पॉइंट जीरो मतलब एक रुप एक पैसा भी इसका प्राइस जाता हो, आपको सौ रुपये के बहुत सारे कॉइन्स मिल रहे हो, तो आप क्यों नहीं ले सौ रुपये का इसको, क्योंकि आपको पता है इसका एक्चुअल प्राइस क्या था, तो आप डेफिनेटली वहाँ पर बाय करोगे, और बाय करोगे तो उसका बाइंग प्रेशर आएगा, इसकी वजह से इसका प्राइस इंक्रीज करेगा। तो यहाँ पे ज़ीरो होना बहुत मुश्किल होता है क्रिप्टो मार्केट के अंदर किसी भी ऐसे कॉइन का प्राइस जो यहाँ पे ज़्यादातर एक्सचेंजेस में लिस्टिंग हो, जो लो कैप वाला नहीं हो। SLP इतना ज़्यादा लो कैप कॉइन नहीं है, एक्सी इन्फिनिटी का इन गेम है। हाँ, एक शिट कॉइन आप इसको कह सकते हो, लेकिन ये उस तरीके का नहीं है कि हाँ भाई नया कॉइन आया था, स्कैम कॉइन था, वो चीज़ नहीं है इसके अंदर, क्योंकि एक्सी इन्फिनिटी का इन गेम प्रोजेक्ट है तो डेफिनेटली उसके अंदर इसका यूज़ भी है। हालांकि छोटा मोटा यूज़ के खुद का नहीं है इसका कुछ यूज़ केस, लेकिन हाँ in game as a virtual currency इसको यूज़ करा जाता है। तो सिंपल सी स्ट्रेटजी यहाँ पे SLP को लेके कि भैया यहाँ पे होल्ड करना है आपको और कुछ नहीं करना है। समय समय की बात है, अगर समय बदले, आज यहाँ पे डंप आया है तो हो सकता है दो तीन महीने बाद जब मार्केट रिकवरी करे तो इसका रिकवरी हमें देखने को मिले। टारगेट आप यहाँ सेट कर सकते हो, टारगेट मैं कहूँगा जीरो पॉइंट वन डॉलर सबसे बड़ा टारगेट अपना रखना है SLP को लेके। उससे पहले जीरो पॉइंट जीरो एट तक ही एग्जिट करने का मैं देखूंगा, पर्सनली बताऊंगा अगर मैंने बाय करा इसको। वैसे तो मैंने बाय नहीं करा, बट अगर मैं इसको बाय करने का यहाँ पे देखूंगा ना, मैं अभी सोच रहा हूँ बाय करने का, क्योंकि ऑलरेडी बहुत नीचे आ चुका है और मैं यहाँ पे फंडामेंटल कॉइन देख रहा हूँ। जब अच्छे कॉइन्स डिप में हमें मिल रहे हैं तो हम यहाँ पे क्यों जाएंगे शिट कॉइन की तरफ, जिनकी रिकवरी के चांसेस थोड़े से कम रहते हैं। तो रिकवरी आएगी इसके अंदर, बट कितनी बड़ी होगी वो कुछ नहीं कह सकते। लेकिन अगर आपको एग्जिट करना है तो आप एटलीस्ट अपने बाइंग प्राइस के ऊपर ही एग्जिट करें, होल्ड करें, होल्ड के अलावा कोई और ऑप्शन यहाँ पे नहीं पड़ता है। ये चीज़ें थी जो आपको समझानी थी, उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे वीडियो समझ में आई होगी। आपको ये समझ में आया होगा कि एक बार चार्ट ज़रूर देख लेना चाहिए किसी भी कॉइन को बाय करने से पहले, ताकि एक्चुअल बाइंग प्राइस जो है उसको हम वहाँ पर पता कर पाएँ। एक चीज़ और बोलूँगा, एक कॉइन के ऊपर कभी डिपेंड ना हो। मेरे पोर्टफोलियो के अंदर भी SLP था, लेकिन दो परसेंट तीन परसेंट ही SLP पड़ा था, जिससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा पोर्टफोलियो के ऊपर। आप पूरा पोर्टफोलियो तीस परसेंट चालीस परसेंट एक ही कॉइन के ऊपर लगा दोगे तो डेफिनेटली आप वहाँ पे हमेशा टेंशन में रहोगे और आपका लॉस भी वहाँ पे होता रहेगा। तो ये चीज़ गलती नहीं करनी है दोबारा, गलतियों से सीखता है इंसान, और ये चीज़ आपको यहाँ पे सीखनी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं कोई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।